Hello dear students, टिवारे अकेडमी में आप सभी लोग का स्वागत है, मिरे नाम है राहूल और आज की इस complete video lecture में discuss करने जा रहे हैं class 6 का chapter number first और इस chapter के अंदर हम discuss करेंगे passage number fourth इस passage के अंदर आने वाले सभी important word meanings को भी discuss करेंगे इसके साथ-साथ passage के explanation को भी discuss करेंगे इसके अलावा इस passage के उपर based जो भी important question answer हो सकते हैं उनको भी discuss करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं और समझने की कोसिस करते हैं सबसे पहले passage के explanation और उसके अंदर आने वाले word meanings को भी यहाँ पे सबसे first line में अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है उस चोटे से आदमी के चेहरे पर रिंकल उसके चेहरे पर जैसे की जो पोचे के कपड़े होते हैं जैसे पोचे कपड़े को आपने देखा होगा और जैसे उसके चेहरे पर सिल्वटे पढ़ गई थी जैसे की डिस्कलोथ त्रोन इन दे हैंपर जैसे की पोचे के कपड़े को हम टोकरी में फेक देते हैं अब इसकी next line में जाने से पहले यहाँ पे दो आपको word meanings दिख रही होंगी रिंकल और हैंपर इसका मतलब आपको समझना हुआ रिंकल का मतलब होता है इसकी में होती है और हैंपर का मतलब होता है जो लांडरी की बसकेट होती है उसको हम क्याते हैं यानि की जो टोकरी होती है जिस पे हम अपने जो पोचे होते हैं उनको हम उसके अंदर रखते हैं वो टोकरी होती है पोचे के कपड़े जो होते हैं उनको हम उसके अंदर रख and scald and pursed his lips oh am I crushed but I will do it he kicked his leg अब उसने किया क्या उसने अपने ही पेरों को लात मारी and doubled his fist अपने जो हथेलियां थी उनको fist क्या मुठ्यों को बाथा जोड से राइट अपने पेरों को लात मारी मुठ्यों को भीच कर and grimst जैसे कि मुव बना लेना एक दो उसको हम कहते हैं grimst right grimst right and scald and pursed scalded and pursed his lips अब scalded का जो मतलब होता है इसका मतलब होता है scalded का मतलब होता है sicgonna जैसे भ्वएं होती है जो उसको sic信na और पर्स्ट का मतलब होता है कि अपनी जो लिप्स हैं उसको उसने क्या किया अपने जो होट है उनको सी कोड़ा और उसने कहा मैं तो सापित हो गया हूँ यानि मैं तो एक तरीके से मेरे उपर ये पाप लग गया है यसे कि आपने देखा होगा ना कि जो राक्षण होती है उन्हें वो मिल जाता है अगवान की तरफ से उनको स्राप मिल जाता है मैं सापित हो गया लेकिन मैं यह कार्य करूंगा तो अब यहाँ पे जो मिनिंग्स हैं उनको हम कवर करने की कॉसित करते हैं और इसकी complete में एक बार explanation को भी फिर से repeat कर देता हूँ ताकि आपको कोई doubt न रहे इनकी minutes को सबसे पहले हम cover करते हैं kicked kicked का मतलब होता है strike with foot kicked का मतलब होता है पेरों से मार देना kick कर देना हम कहते हैं kicked his leg उसने अपने पेरों पी पर लाथ मारे and double leg fist मतलब close hand कर लेना बिल्कुल fist मुठ्यों को बादना and grimst का मतलब होता है जिसे face की जो muscles होती है उनके उपर ऐसा सिकुड़ना अपनी भाओं को उसको हम कहते है grimst right and squalidate का मतलब होता है एक angry face से बना लेना gloomy look जिसमें की जो अपनी eyebrow होती है वो सिकुड़ना उसको भाओं को सिकुड़ना कहते है और इसी तरीके से curse का मतलब होता है सापित होना जिसको पाप लगता है उसको हम कहते है अगर इस complete इसकी meaning को आप समझना चाहे इसके explanation को समझना चाहे तो आप कह सकते हैं कि उस छोटे से आदमी के चेहरे पर टोकरी में फेके हुए थाली जैसे कि थाली वो थाली जो पोचे की कपड़े जैसी सिलवटे उसके उपर पड़ गई थी and he kicked his leg उसने अपने पेरों को लात मारी मुठ्यों को भीच कर मूँः बनाया और जो उनकी भौए थी and first his lips और अपने जो होट हैं उनको सिकोड़ा और उसने कहा ओ मैं तो सापीत हो गया लेकिन मैं ये कारे अवस करूँगा but I will do it इसकी explanation को तो अपने completely समझ लिया है इसकी meaning को भी समझ लिया है चलिए इस passage के उपर based कुछ important question answer को भी हम देखते हैं कि किस तरीके से questions पूछे जा सकते हैं ये passage है और इस passage के उपर जो important question इस paragraph के उपर जो based है उनको हम देखते हैं यहां लिखा हुआ है a little man face finger like disclose so his emotion उसके emotion को ये किस तरीके से so कर रहा है तो आप क्या सकते हो कि off anger होगा इक गुस्से वाला emotion उसके चेहरे पर वो दिख रहा है वो चोटे शे आदमी के उपर अब हम आते हैं एक question बहुत simple है जो मैं आप से पूछूँगा what is the meaning of fist अब इसकी meaning क्या होगी मैंने आपको बता है मुठ्यों को बांद ले रहा है यानि कि अपने hand को close करना close hand that like a fist fist right अब इसी तरीके से आप क्या सकते हो इसकी जो meaning होगी वो close hand होगी और इसकी अलावा यहाँ पर hamper hamper का मतलब होता है वो जो basket होती है जिसमें हम अपने पोचे के कपड़ों को रखते हैं उसको हम कहते हैं hamper right और उमीद करता हूँ कि यह जो passage है आप लोग को बहुत अची तरीके से समझ आया होगा अगर आपको लगता है कि फिर भी कोई doubt है तो आप comment box में question कर सकते हैं इसके अलावा आप हमारी website को विजिट करके complete Hindi to English translations को भी देख सकते हैं so thank you so much and thanks for giving me a precious time at the last God bless you thank you so much